अरुणाचल से कांग्रेस पर बरसे बीजेपी अध्यक्ष jp nadda, कहा- कांग्रेस ने हमेशा राजनीति की और हमेशा हमने रणनीति की। nitish kumar और sharad pawar को मिला ram mandir की pran pratishtha का निमंत्रण। केसी त्यागी बोले, जाने का फैसला सीएम लेंगे। sharad pawar को न्योता मिलने पर बोले जितेंद्र आव्हाड, जब वो बुलाएं तब क्यों जाएं, बाद में करेंगे दर्शन। राजनीति के लिए राम का हो रहा है इस्तेमाल। ram mandir के सवाल पर भड़की सीएम mamata, कहा- आप जाइए, आपको किसने रोका, धर्म सबका अलग अलग। असम सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा की दो टूक, न्योता ठुकराकर कांग्रेस ने पाप से मुक्ति पाने का मौका खो दिया। कांग्रेस के ram mandir का न्योता ठुकराने पर सियासत तेज, बीजेपी नेता कैलाश विजयवर्गीय बोले, जनता इस अपमान का बदला लेगी। कांग्रेस राम के नहीं बाबर के साथ खड़ी, तुष्टिकरण की राजनीति के लिए ram mandir से बनाई दूरी, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र शेखावत का बयान। बीजेपी के हमलों पर अधीर रंजन का पलटवार, कहा- धर्म का धंधा करती है बीजेपी, राजनीतिक फायदे के लिए भगवान राम को प्रोडक्ट बनाया। ram mandir के नाम पर राजनीति कर रही है बीजेपी, सचिन पायलट बोले, कांग्रेस पार्टी ने इसे गलत माना है। कांग्रेस नेता हुसैन दलवाई का आरोप, ram mandir के आड़ में मोदी जी की इमेज चमकाने की कोशिश हो रही है। दिल्ली के मंत्री सौरभ भारद्वाज बोले, आधे अधूरे मंदिर की pran pratishtha कराना सही नहीं, शंकराचार्यों ने भी इसे गलत बताया। इंडिया अलायंस में सीट शेयरिंग के सवाल पर बोले सीएम nitish kumar, सब समय से हो जाएगा। सीट शेयरिंग को लेकर आप कांग्रेस की अगली बैठक कल शाम 4 बजे जुटेंगे नेता। कांग्रेस गठबंधन समिति से नहीं मिलेगी टीएमसी, सूत्रों की खबर, बंगाल में सीट शेयरिंग को लेकर नहीं करेगी चर्चा। बिहार कांग्रेस चीफ अखिलेश सिंह बोले, सीट शेयरिंग पर राहुल प्रियंका के साथ हमारी मीटिंग हो चुकी है, जल्द ही अंतिम फैसला होगा। देवेंद्र यादव ने पंजाब में गठबंधन को लेकर पार्टी नेताओं से लिया फीडबैक, कांग्रेस आलाकमान को प्रभारी सौंपेंगे रिपोर्ट। पार्टी में गुटबाजी में बोले प्रभारी देवेंद्र यादव, अनुशासनहीनता नहीं होगी बर्दाश्त, कोई भी हो की जाएगी कार्रवाई। नवजोत सिंह सिद्धू ने शायरी के जरिए कसा था तंज, विरोधियों को बिका हुआ बता रहे सिद्धू। लोकसभा चुनाव को लेकर लखनऊ में बीजेपी की बैठक, सीएम योगी समेत दोनों डिप्टी सीएम भी मौजूद। लोकसभा चुनाव की रणनीति और प्रचार अभियान को लेकर हुई मीटिंग, चर्चा के बाद बोले प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी। लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी बीएसपी, मायावती के भतीजे ने जारी किया नंबर, पार्टी से जुड़ने के लिए करना होगा missed call. SP chief Akhilesh Yadav ने पूर्व विधानसभा अध्यक्षों के साथ की बैठक, कहा बीजेपी सरकार की नीतियों से हर घर में है बेरोजगार। पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती का बीजेपी पर आरोप, जब भी चुनाव होता ईडी विपक्ष को समन भेजना शुरू कर देता है। राष्ट्रीय युवा दिवस पर कल नासिक जाएंगे pm modi, 1.5 किलोमीटर लंबा करेंगे रोड शो, कालाराम मंदिर में करेंगे पूजा अर्चना। 31 जनवरी से होगा संसद के बजट सत्र का आगाज, 9 फरवरी तक चलेगा बजट सत्र। वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर मैं सहमत नहीं, सीएम mamata ने चिट्ठी लिखकर जताई असहमति। इंदौर सूरत बने देश के सबसे स्वच्छ शहर, गंगा किनारे बसी क्लीन सिटी में वाराणसी पहले नंबर पर, राष्ट्रपति ने दिया अवार्ड। स्वच्छ रैंकिंग में नंबर 1 बनने पर गदगद सीएम मोहन यादव, इंदौर समेत पूरे प्रदेश के लोगों को दी बधाई। देश में स्वच्छता जन आंदोलन बना, केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी बोले भारत में 76% कचरा नष्ट किया जा रहा है। आईपीएस अधिकारी शीलवर्धन सिंह बने यूपीएससी के सदस्य, केंद्र सरकार ने की नियुक्ति। रवीश कुमार चेक गणराज्य में होंगे भारत के अगले राजदूत, विदेश मंत्रालय ने दी जानकारी। आज ईडी के सामने पेश नहीं हुए फारूक अब्दुल्ला, लेटर भेजकर मेडिकल ग्राउंड पर मांगी छूट।
सुप्रीम कोर्ट से नवाब मलिक को राहत, मनी लॉन्ड्रिंग केस में 6 महीने बढ़ाई गई अंतरिम जमानत। अकाली दल के चीफ सुखबीर बादल ने सीएम भगवंत मान पर दर्ज कराया केस, अकाली परिवार को बदनाम कराने का है आरोप। जम्मू कश्मीर की पूर्व सीएम महबूबा मुफ्ती की कार का एक्सीडेंट, हादसे में सुरक्षित है महबूबा मुफ्ती। जम्मू कश्मीर के एलजी मनोज सिन्हा ने की बैठक, सुरक्षा और विकास कार्यों को लेकर की गई समीक्षा। बंगाल के नॉर्थ 24 परगना के संदेश खाली में बीजेपी का प्रदर्शन, सुकांत मजुमदार ने कहा mamata को सत्ता में रहने का अधिकार नहीं। एमपी के शाहजहांपुर में चला बुलडोजर, धार्मिक यात्रा पर पथराव के आरोपी के अवैध निर्माण को तोड़ा गया। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा समेत देश के 32 जगहों पर एनआईए की छापेमारी, 4.5 लाख से ज्यादा कैश और हथियार बरामद। 5 सालों से फरार आईएसआई का एजेंट मेरठ से गिरफ्तार, यूपी के डीजी लॉ एंड ऑर्डर ने दी जानकारी। पटना के पास फुलवारी शरीफ में जबरदस्त बवाल, रेप और हत्या की जांच करने आई पुलिस को गांव वालों ने खदेड़ा, पत्थरबाजी की लापरवाही बरतने का आरोप। फुलवारी शरीफ पहुंचे बीजेपी नेता सम्राट चौधरी और रामकृपाल यादव, पीड़ित परिवार से रेप की घटना पर ली जानकारी। पीड़ित परिवार को सम्राट चौधरी ने हर संभव मदद का दिया भरोसा, कहा पुलिस अभी तक आरोपियों को पकड़ने में नाकाम। कर्नाटक के हावेरी में लॉज में रुके कपल की पिटाई, 6 से 7 मुस्लिम युवकों पर लगा आरोप। हावेरी घटना की गंभीरता से जांच करे कर्नाटक सरकार, केंद्रीय मंत्री ने दिया बयान। नोएडा में फर्जी कॉल सेंटर का भांडाफोड़, 25 वर्कर्स गिरफ्तार, विदेशों से करते थे ऑनलाइन ठगी। नवी मुंबई के तुर्भे में एक महिला की हत्या का मामला, आरोपी प्रेमी शोएब गिरफ्तार। नेट डायरेक्टर टैक्स कलेक्शन में 19% का इजाफा, 11 जनवरी तक 14.5 लाख करोड़ से ज्यादा हुआ कलेक्शन। यूएस डॉलर के मुकाबले रुपए में 1 पैसे की गिरावट, 1 डॉलर की कीमत 83 रुपए 4 पैसे। मामूली बढ़त के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स करीब 64 और निफ्टी 29 अंक के उछाल के साथ बंद।